कभी कभी पार्टी का मूड बदल जाता है और वो कहते हैं अंडरग्राउंड फिटिंग करनी है प्लस्तर होने के बाद भी। तो आप देख सकते हैं कुछ इस तरह की सिचुएशन आपके सामने आ जाती है। ये देख सकते हैं, जैसे ही हम बोर्ड फिट करते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पे स्विच बोर्ड जो है बाहर आ जाता है। अब हमें बिना ज़्यादा वॉल कटिंग किए हम इस स्विच बोर्ड को फिट करना सिखाएँगे। यहाँ पे ये जो होल नज़र आ रहा है, इस होल को पूरा रिमूव करना है। तो आप देख सकते हैं ग्राइंडर की मदद से आपको क्या करना है, इस तरह से इसके जो होल है इसको कट कर दीजिए, इसका बड़ा होल कर दीजिए स्क्वायर टाइप का। यहाँ पे ग्राइंडर की मदद से आपको इसे कट कर लेना है। कट करने के बाद अब यहाँ पर देख सकते हैं बिल्कुल सिंपली आप इसे जैसे फिट करेंगे तो स्विच बोर्ड जो है काफ़ी अच्छे तरीके से अंदर चला जाएगा और बाहर बिल्कुल भी नहीं रहेगा। ये देखिए, अभी हम आपको कंप्लीट दिखाने वाले हैं किस तरह से ये सेटअप किया जाता है। ये देख सकते हैं कंक्रीट की मदद से आप इस स्विच बोर्ड को फिट कर दीजिए। देखिए बिल्कुल अंदर चला गया, हमने एक्स्ट्रा किसी भी तरह का वॉल कटिंग नहीं किया, फिर भी अंदर चला गया। अब यहाँ पे प्लास्टर कर दीजिए बहुत अच्छी तरीके से और आप देख सकते हैं स्विच बोर्ड काफ़ी अच्छे तरीके से अंदर चला गया। तो इस तरह से हर स्विच बोर्ड में आप अप्लाई कर सकते हैं और एक्स्ट्रा स्विच बोर्ड फिटिंग कर सकते हैं इस तरह।